नमस्कार दोस्तों, home making with Apeksha channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ये देखिए दोस्तों, जो आप तकिए देख रहे हैं प्यारे से, ये हमने घर पे तैयार किए हैं। बिल्कुल एक सौ बीस रुपये में आपके दो तकिए तैयार हो जाएँगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पुरानी कुर्ती ली है। पुरानी कुर्ती, कुर्ता, साड़ी, बेडशीट आप कुछ भी ले सकते हैं जो आपके घर में है, फालतू पड़ा है स्टोर में, उसको ले लीजिए, उसको धो लीजिए, उसको प्रेस कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे, इस कुर्ती को आ, मैंने ये कुर्ती ली है क्योंकि ये मेरी ख़राब हो गई थी, तो इसी को हम यूज़ करेंगे। इसके लिए आप सबसे पहले आप लंबाई देख लें, आपको अपने तकिए की कितनी बनानी है। जैसे मुझे यहाँ 25 इंच लेनी है तो मैं यहाँ ए, एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी क्योंकि वो हमारा सिलाई में आएगा। तो आप 26 इंच पे इसको मार्क कर लें। देखिए दोस्तों, बहुत आसान है तकिए घर पे बनाना, बहुत सस्ते पड़ेंगे। रियली जितने रुपए में आप एक तकिया खरीद के लाओगे उतने रुपए में आप चार से पाँच तकिए अपने तैयार कर सकते हो। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ छब्बीस इंच पे इसकी लंबाई मार्क कर ली है। अभी हम इसकी चौड़ाई को मार्क करेंगे और चौड़ाई मुझे चाहिए सत्रह इंच, तो एक इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे, तो आप अठारह इंच पे इसको मार्क कर लें। अब जो एक्स्ट्रा है साइडों में, जैसे ऊपर मैंने खोला हुआ है कुर्ती को, तो यहाँ एक्स्ट्रा है, ये वाला हम निकाल देंगे। इसको ऐसे फोल्ड करके ऊपर रखा, छब्बीस इंच तक लगाया जहाँ हमारा मार्क है, और उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। तो एक्स्ट्रा को कट करके जो हमारा आएगा उसको हम निकाल लेंगे। अगर आपके पास सिलाई मशीन नहीं है तब भी दोस्तों आप इसको बना सकते हो सुई धागे की हेल्प से। अब ये देखिए, मैंने एक पार्ट लिया, इसको सीधा रखा। अब दूसरे पार्ट को सीधे पे सीधा रखना है, जो ऊपर है जहाँ मेरे हाथ टच करवा रही हूँ वहाँ पे ये उल्टी साइड है। अब ये देखिए, जो बॉर्डर की साइड है इसको हम ओपन रखेंगे, तीन साइड से सिलाई लगा देंगे। बॉर्डर की साइड में क्योंकि सिलाई लगी हुई है, धागे नहीं निकलेंगे, इसलिए मैंने इस साइड से ओपन रखा है। अब हम इसको सीधा करेंगे तो हमारा जो ये हमारा तकिए के लिए हमें जो चाहिए था वो हमारा तैयार हो गया। अब मैंने यहाँ दो तरह की फैब्रिक ली है। ये देखिए दोस्तों, कॉटन ली है, ये एक है फाइबर वाली और ये है कॉटन, जो सूती रुई जिसको बोलते हैं वो वाली है। तो इसमें आप दोनों को यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको फिर भी बोलूँगी कि आप जो सूती रुई आती है उसी को यूज करें, हमारी स्किन के लिए भी ठीक रहती है और हमारे तकिया लगाने के लिए ठीक रहती है। अब इसको फिल कैसे करना है, मेन बात ये है कि हमने इसको फिल कैसे करना है। इसके लिए आप एक लंबा सा कॉटन लीजिए और उसको थोड़ा लंबा लंबा करके आपने फैला लेना है। इतना फैलाना है जितना आपका तकिए की लंबाई है उससे दो तीन इंच एक्स्ट्रा ही हो। आपको छोटे छोटे पीस में जो रुई है उसको नहीं लेना, ऐसे लंबे लंबे पीस लेना है और पूरे लंबाई में फैला लेना है। एक दोस्तों देखिए, कभी-कभी हम क्या करते हैं, आ, कुछ लोग इसको ऐसे भर भर के ऐसे लड्डू से इसमें डाल देते हैं। तो इसके लिए आपको ऐसे नहीं करना है, इससे आपके जगह जगह गांठें बन जाएंगी जो आपके सिर में चुभेंगी और आपको कंफर्टेबल नहीं लगेगा। आपने इसी तरीके से जो मैं आपके साथ मेथड शेयर कर रही हूँ, इसी तरीके से आपने कॉटन को इसमें भरना है, लंबा फैलाना है पूरा। आप तीन से चार लेयर लगा लीजिए और ये सारी एक साथ हो जाएंगी। अब आपने क्या करना है, इसको पकड़ के एक, एक बार उस साइड से और एक बार इस साइड से तो इसको अंदर इसको फिल कर देना है। ये देखिए, इसी तरह आपने धीरे धीरे करके इसको फिल करना है। इसको टुकड़ों में नहीं बटने देना है, टूटने नहीं देना है। बस आपको यहाँ पे ध्यान इसी बात का रखना है कि आपकी ये जो है टुकड़ों में ना डले। इसमें टुकड़ों में डलने के बाद आपका तकिया बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, देखने में भी फिनिशिंग नहीं आती है। ये देखिए, मैंने इसको पूरा फिल कर लिया। अब आपको क्या करना है, अगर कहीं से कुछ कमी लग रही है, जैसे कहीं से कोई छोटा गड्ढा लग रहा है या कहीं से लड्डू जैसा हो गया है, तो उसको निकाल दीजिए और जहाँ पे आपको गड्ढा लग रहा है वहाँ पे आप फिर से वही मेथड अपनाइए, कॉटन लीजिए, उसको लंबा कीजिए और वहाँ पे फिल कर दीजिए। तो ये इस तरीके से आपकी गांठें नहीं बनेंगी और शेप अच्छी आएगी। अब हमने इसको फिल कर दिया तो हमारा तकिया तैयार है और बिल्कुल बिल्कुल ही सस्ते में, इतने सस्ते में आपको तकिया कहीं नहीं मिलेगा और कपड़े के पैसे भी आपसे जो लिए जाते हैं वो आपके नहीं लगेंगे। तो अब आप यहाँ से सुई धागे से आपको इसको स्टिच कर सकते हो या मशीन की हेल्प से, वो आपके ऊपर है आप कैसे करना चाहते हो। लेकिन बिना मशीन के आप तकिए घर पे बना सकते हो, ये श्योर है। तो इसको हम तैयार कर लेंगे और इसके बाद आप इसमें अगर आपको साइज़ चाहिए छोटा बड़ा तो आप वो भी कर सकते हो। और ये देखिए हमारा प्यारा सा तकिया बिल्कुल लो कॉस्ट में तैयार हो गया है। जो आपकी जो सूती रुई है वो 120 से 130 रुपये पर केजी आती है, तो जिसमें आपके दो से तीन तकिए तैयार हो जाएंगे। इसी तरीके से आप अपने तकिए घर पे तैयार कर सकते हो दोस्तों, फ्री साइज़ में कर सकते हो, जो साइज़ आपको पसंद है उसमें कर सकते हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।